आपका एजेंट ये झांसा दे रहा है कि आप जो है वो आपको बैरून मुल्क भिजवा दिया जाएगा, आपसे कोई पैसे नहीं लिए जाएंगे, आपके नाम पे वहाँ जाकर लोन लिया जाएगा और फिर हम बिज़नेस करेंगे। और इस तरह के अगर आपको स्कैम में आ, कोई फंसाने की कोशिश करता है तो थोड़ा सा अपने दिमाग को खोलें। आपका बुरा वक्त उसी वक्त शुरू होता है जब आप छुपते हैं और भागने की कोशिश करते हैं, और फिर जो एजेंट्स हैं जिन्होंने सारे डॉक्यूमेंट्स आपके इस्तेमाल किए हुए हैं उनका बहुत फ़ायदा होता है। बैरून मुल्क जाने के बारे में सोच रहे हैं और कहीं बिज़नेस करने के बारे में सोच रहे हैं, किसी इंटरनेशनल बैंक से कर्ज लेने के बारे में सोच रहे हैं, तो तमाम तर शराइत को ध्यान से पढ़ें। पाकिस्तानी जहां पर मौजूद हों वहां पे स्कैम्स ना हो, फ्रॉड ना हो, कोई अच्छी खबरें आएँ, ऐसा तो मुमकिन ही नहीं है। तो इसी इस मरतबा भी एक ऐसी ही खबर है। UAE में रहने वाले या जॉब के लिए, मुलाजमत के लिए जाने वाले नौजवानों का जो है वो एक बहुत बड़ा स्कैम अब सामने आया है कि किस तरह से UAE के बैंक से लोन लेकर और credit cards लेके पाकिस्तानी और एशियन ममालिक के नौजवान गायब हो जाते हैं। तो इस स्कैम से निमटने के लिए जो अमारात की हुकूमत है उन्होंने कुछ स्ट्रेटजीज़ बनाई हैं, कुछ जो है वो तरीक़ेकार बनाया है कि अब अगर कोई बैंक डिफ़ॉल्टर करार पाया जो कि UAE के किसी भी इलाके में मौजूद है और पाकिस्तान, एशिया के किसी भी बंगाल से या इंडिया से ताल्लुक़ रखता है, तो उसकी अमारात में एंट्री बंद हो जाएगी अगर वो मुल्क से बाहर है। लेकिन अगर वो मुल्क में मौजूद है तो उसकी मुल्क से बाहर जाने पर पाबंदी लगा दी जाएगी। ये जो नए रूल्स बनाए गए हैं उसके मुताबिक जो पाकिस्तान या फिर दूसरे ममालिक में ऐसे लोग मौजूद हैं जो कि बैरून मुल्क मुलाजमत का झांसा देकर बहुत से नौजवानों को बेवकूफ़ भी बना रहे हैं। उनके डॉक्यूमेंट्स, उनकी असली दस्तावेज़ात को इस्तेमाल करके बड़े बैंक से, दूसरे ममालिक के बैंक से लोन लेते हैं या फिर उनके नाम पे credit card लेते हैं और उसका बहुत माइनर अमाउंट उनको दिया जाता है और सब पैसे खुद हड़प कर लिए जाते हैं। अब इन लोगों के ख़िलाफ़ शिकंजा जो है वो मजबूत बनाया जा रहा है। तो मामला कुछ इस तरह से है कि यूनाइटेड अरब अमीरेट्स में काम करने वाले बहुत से नौजवान यूँ तो रोज़गार के सिलसिले में जाते हैं, मजदूरी करते हैं और बहुत कम पे पे हम देखते हैं कि हाँ यहाँ से हमारा जो एक ह्यूमन रिसोर्स है वो इस्तेमाल हो रहा है। लेकिन स्कैमर्स क्योंकि हर जगह एक्टिव होते हैं, शॉर्टकट्स ढूंढ रहे होते हैं और कम वक्त में ज़्यादा पैसा कमाना चाहते हैं, तो यही कुछ बैरून मुल्क जो ले जाने वाले एजेंट्स हैं वो कर रहे हैं। वो पाकिस्तान में मौजूद नौजवानों को ये झांसा देते हैं कि उनके नाम पे डॉक्यूमेंट्स और दस्तावेज़ात के ज़रिए उनके अंगूठे लगवा कर या उनके सिग्नेचर या उनकी आईडी डॉक्यूमेंट्स इस्तेमाल करके वो एक बड़ी अमाउंट लोन की UAE के बैंक से ले सकते हैं। बैंक के नो डाउट के रूल्स बहुत ज़्यादा हैं। बैंक से लोन लेने के लिए आपको अपने डॉक्यूमेंट्स देने पड़ते हैं, आपको अपना जो है वो एक ब्लैंक चेक उनके पास जमा करवाना पड़ता है और आपकी दस्तावेज़ात की मुकम्मल जांच पड़ताल होती है, आपके अकाउंट में कितनी सैलरी आती है उसकी सारी डिटेल्स ली जाती हैं। लेकिन ये स्कैमर्स इन सारे डॉक्यूमेंट्स का इंतज़ाम पहले से किए हुए होते हैं और होता कुछ यूँ है कि आप जो है वो आपके नाम पे बैंक से जो है वो लोन लिया जाता है या फिर आपके नाम पर credit card लिया जाता है, उसका माइनर हिस्सा जो है वो आपको दे दिया जाता है और उसके बाद दो साल का वीज़ा होने के बावजूद नौजवानों को कहा जाता है कि आप अगर मुल्क छोड़कर चले जाएँ तो आपको जो लोन की कीमत है, लोन की अमाउंट है वो या किस्त है वो नहीं देनी पड़ेगी। और हमारे नौजवान इस झांसे में आ जाते हैं और तकरीबन लाख डेढ़ लाख रुपया लेके वो मुल्क वापस आ जाते हैं और फिर वहाँ से उनके लिए हमेशा के लिए जाने पर पाबंदी लग जाती है और बाज़ औक़ात जो है वो अगर बड़ा स्कैम हो तो मुख्तलिफ़ तरीक़ेकार अपना कर जो है वो उस नौजवान तक या उन लोगों तक पहुँचा भी जा सकता है। तो बेसिकली UAE से अगर आप किसी भी बैंक से लोन लेते हैं या credit card लेते हैं तो आपको वहाँ पे अपना एक चेक ब्लैंक जमा कराना होता है, अपनी तमाम दस्तावेज़ात जमा करानी होती है और रेगुलरली अगर आप छः माह अकसात पे नहीं करते लोन की तो आपका चेक इस्तेमाल करने की कोशिश की जाती है। इसी तरह से credit card की अगर तीन माह तक जो है वो अकसात पे ना की जाएँ तो आपका चेक इस्तेमाल किया जाता है और अगर वो चेक बाउंस हो जाए तो आप बैंक डिफ़ॉल्टर करार दिए जाते हैं। और जो शख्स बैंक डिफ़ॉल्टर करार दिया जाता है, अगर वो अमारात के किसी शहर में किसी जगह पर मौजूद है, किसी स्टेट में, तो उसका दोबारा अपने वतन जाना नामुमकिन हो जाता है और वहाँ पे उसको सख्त सज़ाएँ उनका सामना करना पड़ सकता है। लेकिन अगर वो मुल्क से बाहर आ गया है तो फिर जो है वो उसकी दोबारा अमारात में एंट्री नामुमकिन हो जाती है, हमेशा के लिए बैन कर दिया जाता है या फिर आपको एक बड़ी अमाउंट फ़ाइन जुर्माने की सूरत में पे करना होती है। जुर्माने की अगर बात की जाए तो बैंक डिफ़ॉल्टर होने की सूरत में आपको 2000 दरहम से लेकर तकरीबन दस हज़ार दरहम तक फ़ाइन हो सकता है। इसी फ़ाइन का खौफ दिलवा कर जो स्कैमर्स हैं वो नौजवानों को पहले वहाँ बुलाते हैं, दो से तीन माह वहाँ पर उनकी मौजूदगी होती है और अपनी ही जो है वो रहाइश, अपनी ही जॉब फराहम करते हैं और उसके बाद उनको कहा जाता है कि आप वापस लौट जाएं और बहुत माइनर सी एक अमाउंट जो कि उनके नाम पर लोन की ली जाती है वो अदा करके उनको दोबारा से हमेशा के लिए बैरून मुल्क जॉब ना करने के तौर पर उनको दोबारा से डिफ़ॉल्ट करके वापस वतन भेज दिया जाता है। तो ये वीडियो बनाने का मकसद अवेयरनेस था कि अगर आपको कोई आपका एजेंट ये झांसा दे रहा है कि आप जो है वो आपको बैरून मुल्क भिजवा दिया जाएगा, आपसे कोई पैसे नहीं लिए जाएंगे, आपके नाम पे वहाँ जाकर लोन लिया जाएगा और फिर हम बिज़नेस करेंगे, और इस तरह के अगर आपको स्कैम में आ, कोई फंसाने की कोशिश करता है तो थोड़ा सा अपने दिमाग को खोलें, क्योंकि अगर आप लीगली दस्तावेज़ात पूरी होने के साथ किसी मुल्क में जाके अपना लोन लेते हैं और उस लोन के पैसे से आप कोई बिज़नेस करते हैं या कोई भी काम करते हैं तो आप बहुत आसानी से अपनी अकसात चुका सकते हैं। वहाँ के सिस्टम बहुत स्ट्रॉन्ग है, आपको छुपने की भागने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपका बुरा वक्त उसी वक्त शुरू होता है जब आप छुपते हैं और भागने की कोशिश करते हैं। और फिर जो एजेंट्स हैं जिन्होंने सारे डॉक्यूमेंट्स आपके इस्तेमाल किए हुए हैं उनका बहुत फ़ायदा होता है। तो थोड़ा सा अगर आप बैरून मुल्क जाने के बारे में सोच रहे हैं और कहीं बिज़नेस करने के बारे में सोच रहे हैं, किसी इंटरनेशनल बैंक से कर्ज़ लेने के बारे में सोच रहे हैं, तो तमाम तर शराइत को ध्यान से पढ़ें, बेवकूफ़ मत बने, शॉर्टकट्स मत ढूंढें, क्योंकि शॉर्टकट्स जो है वो इंसान के लिए काफ़ी मुश्किल क्रिएट कर सकते हैं, स्पेशली जहाँ पर कानून स्ट्रॉन्ग हो।